ओट्स किचिडी उसके लिए मनें रिफाइंड लिया है इसके अंदर डालूँगा जीरा थोड़ी हरी मिरिच वो बिल्कुल थोड़ा सा लस्टन और थोड़ा सा अधरकल अच्छा और यह जाएगा इसमें चॉप्ड अनियन उस टेम पर मैंस पर डालूँगा थोड़ा सा चॉप्ड टमाटर और यह कुछ मिक्स सबजी है जिसमें गोबी है गाजर है और बीन्स है और इस सबजी को ही मैं इसके साथ में सौते कर लूँगा नमक अकॉर्डिंग टेस्ट थोड़ी सी लाल मिर्च अरा धनिया थोड़ा सा जीरा पाउडर साथ ही में मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूँगा ताकि जो मसाले है हमारे वह हो जाएं बैच्छे और हो जाएं और अब इसमें मैं डाल दूँगा ओट्स ये क्वेकर के ओट्स हैं आप चाहें तो और भी कोई क्वालिटी ले सकते हैं और इसको थोड़ा सा मैं इसके साथ मसाले के साथ रोस्ट करूँगा अब मैं इसमें डालूँगा पानी लास्ट में इसमें थोड़ा जाएगा दो दो चम्मज दहीं हमारी रोस्ट की किचिरी तयार है अब इसमें जाएगा थोड़ा सा हरा धनिया और अब मैं इसको सर्व करूँगा गार्णिश में थोड़ा सा हरा धनिया थोड़ा सा नीम्बू तो यह हमारी ओर्स की खिचडी तयार है और बहुत इज़ी रेसिपी है कोई सब्सक्राइब नहीं है बनाने में इसको और बहुत जल्दी बनने वाली रेसिपी पांस-साथ मिनिट में बन के रेड़ी हो जाती है अगर आपके पास सब्सक्राइब नहीं हो तो और इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर आपको यह रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो इसको लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और आपकी कोई भी क्वेरी हो तो आप मोगे डायक्ट डीम कर सकते हैं मेरी आड़ी है है ऐसे धी तर डीम में मत्तर हो तो और रहटवा लेस्ट कर सकते हो और रोसे में हो तर रापके म्यां जो सेमें वकी सब्सक्राइब की